नमस्कार दोस्तों, Infosys लिमिटेड शेयर हमें लगातार एक साइडवेज पैटर्न में मूव होता हुआ दिखाई दिया है। दोस्तों, Infosys में हमें एक बहुत ही बड़ा कंसोलिडेशन देखने को मिला है। तो आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ Infosys लिमिटेड शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस शेयर में यहाँ से करेक्शन आ सकता है और अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Infosys शेयर में हमारे इंपॉर्टेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर 1533 रुपीस का लेवल, ये वाला लेवल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले भी शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था, उसके बाद हमें एक बहुत ही शानदार तेज़ी दिखाई थी और गिरावट के समय आप देखो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले रहा है। दोस्तों, अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो उसके बाद जो अगला सपोर्ट है इस शेयर में वो है 1480 रुपीज़ का लेवल। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो 1593 रुपीज़ का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहीं पर इस शेयर ने पहले रेजिस्टेंस फेस किया था, आप यहाँ पर देख सकते हो, और अभी भी ये शेयर इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर एक सिमिलर पैटर्न फॉर्म होते हुए दिखाई दे रहा है। आप देखो यहाँ पर इसी जोन में पहले इस शेयर ने कंसोलिडेट किया था, उसके बाद एक अच्छी तेज़ी दिखाई थी और अभी भी ये शेयर इसी जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर एक सिंपल लॉजिक है, अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो इस शेयर में तेज़ी आएगी, अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ता है तो एक गिरावट आएगी। दोस्तों, टारगेट जानने से पहले आइए अब हम देखते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को अप्लाई करूंगा। पहला इंडिकेटर है वॉल्यूम इंडिकेटर और दूसरा इंडिकेटर है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आरएसआई में हमें एक अच्छा सा मूव देखने को मिला है। आप यहाँ पर देखो दोस्तों, आरएसआई में लगातार गिरावट के बाद में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। इसका यह अर्थ है कि यहाँ पर आरएसआई धीरे-धीरे स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। पर अभी भी अगर हम आरएसआई का वैल्यू देखते हैं तो आरएसआई की वैल्यू अभी भी वीक दिखाई दे रही है, क्योंकि आरएसआई की वैल्यू 40 के भी नीचे आ गई है। तो दोस्तों, अगर आरएसआई यहाँ से और स्ट्रॉन्ग होता है तो खरीदारी करने का एक अच्छा मौका रहेगा। अगर हम बात करते हैं वॉल्यूम इंडिकेटर की, तो यहाँ पर आप देखो वॉल्यूम इंडिकेटर लगातार एक ही रेंज में, वॉल्यूम इंडिकेटर में ना ही हमें कोई बहुत हाई वॉल्यूम्स देखने को मिले हैं, ना ही कोई बहुत लो वॉल्यूम्स। तो वॉल्यूम इंडिकेटर हमें कोई सिग्नल नहीं दे रहा है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर 1600 के ऊपर जाता है। अगर ये शेयर इस लेवल के ऊपर जाएगा तो उसके बाद जो सबसे पहला टारगेट रहेगा मेरा वो रहेगा 1650 रुपीज़ का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा 1720 रुपीज़ का लेवल और तीसरा टारगेट रहेगा 1900 रुपीज़ का लेवल शॉर्ट टर्म में। दोस्तों, अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है तो यहाँ पर गिरावट आने की संभावना रहेगी, इसलिए आप इस शेयर में 1530 रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।